Nelson Mandela का सारांश, स्वतंत्रता के लिए लंबा सफर, principal sir M S Yadav द्वारा प्रस्तुत नेल्सन रोलिहलाहला मंडेला, जन्म रोलिहलाहला मंडेला, 18 जुलाई 1918, 5 दिसंबर 2013। एक दक्षिण अफ्रीकी रंगभेद विरोधी कार्यकर्ता, नेता और राजनेता थे, जिन्होंने एक हज़ार नौ सौ चौरानवे से एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक दक्षिण अफ्रीका के पहले राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। वे देश के पहले गरीब राष्ट्राध्यक्ष थे और पूरी तरह से लोकतांत्रिक चुनाव में प्रतिनिधि चुने गए व्यक्ति थे। उनकी सरकार ने जातिवाद को बढ़ावा देते हुए रंगभेद की विरासत को खत्म करने पर ध्यान केंद्रित किया। एक अफ्रीकी राष्ट्रवादी और समाजवादी के रूप में उन्होंने एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे से एक हज़ार नौ सौ सत्तानवे तक अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस एएनसी पार्टी के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। Nelson Mandela a long walk to freedom दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति Nelson Mandela की आत्मकथा है। Nelson Mandela a long walk to freedom का सारांश अध्याय के विषय, समझ, पाठ्य प्रश्नों और Nelson Mandela के जीवन को समझने का सबसे अच्छा साधन है। Nelson Mandela the long walk to freedom पुस्तक the long walk to freedom से एक अंश है walk to freedom. Nelson Mandela the long walk to freedom में उद्घाटन समारोह, भाषण के मुख्य अंश और अफ्रीका में गोरों के रंगभेद नियमों के खिलाफ स्वतंत्रता सेनानी बनने की उनकी यात्रा का वर्णन किया गया है। रंगभेद दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय अलगाव था, पूरी तरह से श्वेत सरकार जिसने यह अनिवार्य कर दिया कि गैर श्वेत दक्षिण अफ्रीकी आबादी का बहुमत श्वेतों से अलग क्षेत्रों में रहें और अलग-अलग सार्वजनिक सुविधाओं का उपयोग करें। दोनों समूहों के बीच संपर्क सीमित है। विभिन्न नस्लीय समूहों को शारीरिक रूप से अलग किया गया था, उनके स्थान, सार्वजनिक सुविधाओं और सामाजिक जीवन के बारे में। इसमें अलग-अलग लोगों के खिलाफ उनकी जाति और त्वचा के रंग के आधार पर पूर्वाग्रह का संदर्भ दिया गया था। सबसे हिंसक देशों में से एक में काले रंग के व्यक्तियों को उनके मूल अधिकारों से वंचित किया गया था। इस पाठ में नस्ल, आयु, लिंग, रंग या जाति पर आधारित पूर्वाग्रह से मुक्त समाज के लिए मंडेला के संघर्षों का अवलोकन दिया गया है।